Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों आज मैंने स्टॉक चुना है ICICI Bank लिमिटेड। आज मैं आप सभी को ICICI Bank के ऊपर एंट्री लेवल्स बताने वाला हूं, क्योंकि मैंने अपने पिछले वीडियो में ही बता दिया था कि अगर ये 390 415 लेवल्स को जाने के लिए दिख रहा है तो दो कदम पीछे डालेगा, यानी रिवर्सल होगा स्टॉक के अंदर, छोटा सा छोटा करेक्शन होगा। उसके बाद ये स्टॉक 390 415 लेवल्स जाएगा। आज के दिन भी आप देख सकते हैं, यानी फ्राइडे के दिन, आज के दिन नहीं दोस्तों, फ्राइडे के दिन यानी टेंथ जुलाई के दिन भी आप देख सकते हैं स्टॉक के अंदर कितना अच्छा सा गिरावट हुआ है। क्योंकि मैं अच्छा सा गिरावट आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ, मैंने ICICI Bank के ऊपर ये पिछले वीडियो नहीं उसके पहले वीडियो में ही आप लोगों को बता दिया था 370 लेवल्स आएंगे और उसके बाद 380 लेवल्स आएंगे। आप एग्जिट हो जाइए, एग्जिट होने के बाद रिवर्सल के लिए रुकिए, रिवर्सल के बाद ही इसके अंदर फिर से 390 415 लेवल्स आएंगे। बस आप पेशेंस से रहिए, पेशेंस रख के चलिए। देखिए ये स्टॉक में रिवर्सल आ गया है, आप लोगों को मैं इस स्टॉक के ऊपर फिर से फ्रेश एंट्री देने वाला हूँ। मैंने आपको फ्रेश एंट्री और एग्जिट लेवल्स भी दिए हैं, वो पूरे के पूरे अचीव हो गए। अब आपको मैं fresh entry and exit levels देने वाला हूं 390 415 के लिए। आपने मेरा पिछला वीडियो जो मैंने ICICI Bank के ऊपर अपलोड कर दिया था वो आपने देखा होगा, तो भी दोस्तों आपको बहुत अच्छा सा मुनाफा हुआ होगा। क्यों ऐसे मैं बोल रहा हूँ कि उसके अंदर जो मैंने intraday tips दिए थे वो उसके दूसरे दिन पूरे के पूरे अचीव हो चुके हैं। दोस्तों आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों ICICI Bank के ऊपर मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि इसके अंदर रिवर्सल आएगा और थोड़ा सा रिवर्सल आएगा दोस्तों। बस आप वेट करिए स्टॉक को ग्रैब करने के लिए, क्योंकि इसके अंदर मूवमेंट बन रहा है, अभी भी मूवमेंट बन रहा है दोस्तों, सेलिंग का ही बन रहा है। आप ऐसे मत सोचिए कि मैं आपको पैनिक कर रहा हूँ, डरा रहा हूँ स्टॉक सेल करने के लिए। नहीं दोस्तों, स्टॉक सेल मत करिए, क्योंकि वो गिरावट आने के बाद ही स्टॉक के अंदर फिर से 390 से लेके 400 के लेवल्स बनने वाले हैं। बस आप पेशेंस रख के चलिए, क्योंकि देखिए मैंने आपको पहले से ही बताते आ रहा हूँ, मैं आपको पहले से ही बताते आ रहा हूँ कि बस इसके अंदर स्टॉक के अंदर बाइंग करके ही चलिए, क्योंकि मैंने आपको लेवल्स देना स्टार्ट कर दिए थे। ये स्टॉक 310 315 के लेवल्स के पास था जब मैंने आपको बता दिया था 330 से 340 लेवल्स आएंगे। उसके बाद मैंने आपको बता दिया था 370 से लेके 390 लेवल्स आएंगे। उसके बाद 400 को लेवल्स को जाने की ये कोशिश करेगा स्टॉक। देखिए इसमें आपको 90% टारगेट्स अचीव हो चुके हैं, मैंने आपको बताए थे। उसके बाद भी देखिए दोस्तों इसके अंदर स्टॉक के अंदर रिवर्सल आया है। बस अब वो 10% प्रॉफिट के लिए वेट करिए, क्योंकि इसके अंदर फिर से 390 के ऊपर लेवल्स बनने वाले हैं। फिर से हम लोग ये स्टॉक को ऊपर जाता हुआ देखने वाले हैं। वो कैसा आपको चार्ट एनालिसिस करते हुए समझा दूंगा, आपको मूवमेंट समझाता हूं जो फ्राइडे के दिन हुआ था, tenth July Friday 2020। ICICI Bank का क्लोजिंग प्राइस है दोस्तों 360.30 पैसा के पास। उस दिन का इसका डे हाई है दोस्तों 368.20 पैसा एंड डे लो है 359.00 पैसा।
दोस्तों आज की वीडियो में मैं थोड़ा सा डीप जाने वाला हूँ। आप लोगों को पहले मैं बस चार्ट के ऊपर ही एनालाइज करके समझाता था, अब मैं आपको मेरे साथ लेके चल रहा हूँ। दोस्तों आप लोगों को स्टॉक लर्निंग दे रहा हूँ कि इंडिकेटर्स ऑसिलेटर्स पे कैसे आप लोग स्टॉक को एनालाइज करके चल सकते हैं। आज देखिए दोस्तों मेरा कितना भी एक्सपीरियंस है, कितने साल का भी एक्सपीरियंस है, वो आपके लिए प्लस पॉइंट होगा। दोस्तों आपको एडवांस में जितना भी मेरा एक्सपीरियंस है वो आप लोगों को मिल रहा है। जो मैं गलतियाँ दोहराया हूँ वो आप गलतियाँ मत दोहराइए, इसके लिए मेरा एक्सपीरियंस पूरा आप लोगों को बांट रहा हूँ। दोस्तों आज मैंने लिया है आरएसआई, आप लोगों को अच्छा सा सिंपल वर्ड में समझाने के लिए। आरएसआई एक ही होता है दोस्तों। आरएसआई का मतलब ही है कि ये हम लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा बाइंग हो रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा सेलिंग हो रहा है, उसका इंडिकेटर देता है, उसका सिग्नल देता है कि आप देखिए आपको समझ में नहीं आ रहा होगा। आरएसआई में यानी ज़्यादातर लोग बाइंग कर रहे हैं, ज़्यादातर लोग सेलिंग कर रहे हैं, ओवर बाई या ओवर सेल हो रहा है, उसका इंडिकेशन देता है दोस्तों आरएसआई। इसके अंदर मैंने डिपेंड करके आप लोगों को एक बात बताया था, जब इधर एवरेज मूवमेंट चल रहा था आप लोगों को बता दिया था। आरएसआई पे भी आप देख सकते हैं इसके अंदर एवरेज मूवमेंट चल रहा है दोस्तों। इसके अंदर बाइंग आएगा, आप 370 लेवल्स के पास एग्जिट हो जाइए, उसके बाद इसके अंदर रिवर्सल आएगा। देख सकते हैं ओवर बाई होते सो टाइप। आप आरएसआई भी देखिए, मैंने इस पर भी बात करी थी, आप लोगों को बता दिया था, वो भी प्लस पॉइंट हो गया आप लोगों को। टारगेट अचीव होने के बाद आप लोगों को और एक बात भी बता दिया था कि इसके अंदर गिरावट आएगा। आप आरएसआई में भी देख सकते हैं इसके अंदर गिरावट कैसे हो रहा है, यानी ज़्यादातर लोग सेल कर रहे हैं इसको। मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, एक या दो दिन पहले ही बता देता हूँ वीडियो अपलोड करके कि बस आप फोकस करके चलिए स्टॉक के ऊपर, आपको टारगेट्स अचीव होंगे। स्टॉक कितना भी नीचे जाता हुआ दिखा, आप लोग टेंशन मत लीजिए, परेशान मत होइए। एवरेज कैसा करिए मैं अपने हर वीडियोस में भी आप लोगों को बताते रहता हूँ। अब देखिए दोस्तों आप लोगों को क्या समझ में आया, आप देखिए, आप समझिए फिर से आप लोग। मैं मेट देता हूँ, ये पूरा मेट देता हूँ, देखिए ठीक है दोस्तों। अब इसके अंदर फिर से सेलिंग का मूवमेंट बनने वाला है मेरे हिसाब से। वो कैसे होगा दोस्तों, मैंने स्टॉक ये थोड़ा ही स्क्रीनशॉट निकाला है, आप देखिए वन डे का चार्ट ले लीजिए, उसके अंदर देख लीजिए कि स्टॉक कितना ऊपर है, कितना ऊपर जाके रुका है, उसके बाद इसके अंदर कितना रिवर्सल आ सकता है। देखिए दोस्तों मेरे हिसाब से मैं आरएसआई पे डिपेंड करके बोल रहा हूँ, इसके अंदर 330 तक ये स्टॉक जाता हुआ दिखेगा हम लोगों को आगे चल के। उसके बाद फिर से 370 और 390 के लेवल्स मारेगा, पर ये 330 के लेवल्स जब ही जाएगा जब तक ये 350 लेवल्स को टच नहीं करा। तो ये बात भी बता दे रहा हूँ आप लोगों को कि बस आप संभल के रहिए, ठहरे रहिए, क्योंकि इसके अंदर अभी भी बोल रहा हूँ दोस्तों मैं थंबनेल पे फिक्स है वो वाला देखिए 390 से लेके 400 के ऊपर लेवल्स बनने वाले हैं। बस आप पेशेंस ही रखिए, दूसरा काम कुछ भी मत करिए, एग्जिट करने का मत सोचिए दोस्तों। स्टॉक के ऊपर आप लोगों को अच्छा सा अच्छा प्रॉफिट बनने वाला है। देखिए आप लोगों को बोल रहा हूँ, अभी भी बोल रहा हूँ, देखिए आज के दिन मैं आर एस आई लेके आया हूँ, कल के दिन मैक्ड और आर एस आई मिला के आप लोगों को समझा दूंगा। उसके बाद ऑसिलेटर से भी आपके साथ चार्ट एनालाइज करके आप लोगों को रेगुलर दोस्तों अच्छा सा अच्छा अपडेट देते हुए आप लोगों को स्टॉक लर्निंग भी दूंगा दोस्तों। आप मेरे साथ चलिए, स्टॉक लर्न करिए। ऐसा ही नहीं दोस्तों मेरे एक जने करने से नॉलेज लीजिए, आप कहीं पर भी नॉलेज गेन कर सकते हैं, आपका वो एक्सपीरियंस होगा, आपका एक्सपीरियंस भी फ्यूचर में जाके बहुत जनों को काम आ सकता है दोस्तों। सही सीखिए, सही बोलिए और सही सबको प्रॉफिट दिला दीजिए, जैसा मैं आप लोगों को प्रॉफिट बारी बार हर स्टॉक पे दे रहा हूँ और अलर्ट भी कर रहा हूँ कि किधर किधर इसके अंदर रिवर्सल आने वाला है, किधर किधर आप बाइंग करिए, किधर किधर एग्जिट होइए। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, लिंक को हिट करिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए। दोस्तों ये वाले टारगेट्स मैं निकाला हूँ दोस्तों आप लोगों के लिए, ये टारगेट्स है थर्टीन्थ जुलाई 2020 मंडे के लिए। और दोस्तों टारगेट्स ये बाइंग साइड भी जाएंगे तो अचीव हो जाएंगे, सेलिंग साइड जाएंगे तो भी अचीव हो जाएंगे। आप क्या करिए, पहली फुर्सत में अब आप क्या करिए, स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए इस टारगेट्स का, वरना पेपर वर्क भी कर सकते हैं मंडे के दिन इस टारगेट्स पे इंट्राडे करने के लिए। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए, आपको आसान होगा। आप मंडे के दिन भी इस टारगेट के ऊपर ट्रेड कर सकते हैं, आपको अच्छा सा अच्छा प्रॉफिट होगा दोस्तों। देखिए कभी भी स्टॉक मार्केट के अंदर आप बाइंग कर रहे हैं, सेलिंग कर रहे हैं, स्टॉप लॉस कुछ भी कर रहे हैं, आप लोगों को एक छोटा सा मेरे तरफ से हम्बल रिक्वेस्ट है दोस्तों, बस आप पेशेंस रख के चलिए। आप भी एक दो बार ऐसी गलती दोहराए होंगे कि पैनिक में आके स्टॉक को बेच दिए होंगे, अगर आप नुकसान जाता हुआ देख के भी स्टॉक को बेच दिए होंगे, अब बाद में देखे होंगे कि वो स्टॉक बहुत ऊपर जा रहा है, ऊपर ही जाते हुए दिख रहा है, आप अफसोस होंगे, आप टेंशन में भी आगे होंगे। देखिए आप ऐसे काम मत करिए, ये वाले मेरे वाले टारगेट्स पे लेके चलिए। फिर भी आप कौन सा भी स्टॉक पे, ये वाला स्टॉक नहीं दोस्तों, आप कौन सा भी स्टॉक पे ट्रेड कर रहे हैं, स्टॉक मार्केट में पेशेंस बहुत ज़रूरी है दोस्तों, पेशेंस लेके चलिए। ये मेरे तरफ से आप लोगों के लिए हम्बल रिक्वेस्ट है दोस्तों, मेरे दिल से आप लोगों के लिए रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप अच्छा सा अच्छा स्टॉक मार्केट में ट्रेड करें और अच्छा सा अच्छा प्रॉफिट कमाएं। आज के दिन मेरे तरफ से इतना ही है दोस्तों, धन्यवाद। Thank you for watching my video.